खर्म की ओर कर्वट बदली है कर्वट अभी खड़ी हुई नहीं खड़ी तो उसी दिन होगी चीज सक्कूबर हो उस नए नियाज के निर्मान करने में पंभी ते जयाद से जयाद धर्म के भी आए इस नयाई नियाज रखे मरियानपुर्शोतंत्री राम की मंदिर का नव निर्मान I appeal to you, Ram Jyoti will give you all the inspiration needed for the betterment of the life All what is needed for betterment of life is only Ram If there is no Ram, there is no survival for that purpose Ram Janmaghumi actually belongs to Hindus It's all Hindu only We are all Hindu and we are a supporter of Hindu Do you think this will become Ram Janmaghumi? Definitely, 100% What are you doing? I am doing my business, oil business Are you going to go to Ayodhya? Yeah How long will you go? Well, that depends on my booking How many people will go here? Well, not less than 50,000 Can you go to Ayodhya? Yeah Don't look like you No, you... No, you go to Ayodhya! Noo, you... Noo, you... Noo, you, you... Noo, you... Noo, you... Noo, you... 80 वर्षंग्रकु चेशं, तुलसीदास रामायनतिन अधहत्तिन व्याख्यानं रजिचु तुरंगी. 1518 ओडे आयोथि मुझुवेन रामच्षेत्रंगल कुण्डन दरण्यू. इवील पलदुम रामच्छेत्रंगल कुण्डन दरण्यू. ब्रिट्टीश परणँम् व्याबग मायदोडे वलरनुवन्न हिंदु मुस्लीम आयक्यम्. ब्रिट्टीश सामराजीत्तिन्दे निलनलिप्पिन दने भीष्णियाई. मुगल भरनादिगरी आय बाबर आयोध्येले रामच्छेत्रं पुलिच्चाण रामजेन्मसलत्त मुस्लीम पल्लिप्णितत एन्न अभ्यूहम् अवर अवुद्योकिकुम्मायत ने प्रजरिपिक्यांदुलोंगी. रामच्ण जन्मसलमाय करिदुपिड़न ओन्ना अणा इद एन्नुम् परजरिणम नणनु. इतर्कम् वलर वेगम् हिन्दुक्ल मुस्लींगलुम् तम्मिलुळ उत्तु तिरुपिलूड परिहरीच्चु. पल्ली यंगणतिले विग्रहत्र मुणिलुम् हिन्दुकलुम् पल्लीक्यकत्त मुस्लींगलुम् प्रार्थन नड़त्ती. पच्छे इए उत्त्तु दिरुप दिर्खनाल निलन्दिनिल्ल्य. आयरत्ती तोल्लायरत्ती नायलत्तति युम्बदिलीर आत्रीलु हिन्दु तीबरमादिकल् पल्ली युड़ पूट्ट पूलिच्चु तुरन अबड़ विग्रहंगल साबिचु. अन्न जिल्ला मजिस्ट्रेट आयरुना केके नायर् विग्रहंगल अबड़ दिन्दमाएटान अयुमधि नल्गी इल्या। क्रमसमाधान प्रष्णम् उन्डावमेंन कारणं बरण्याण अयुमधि निश्यत्ति चदु. अधेहं पिन्निड हिंदू देशियता वाध पार्टियाया जनसंगत्तिल चेरन पार्लमेंट अंगमाई। प्रष्णम् कोडधिकल इल्यत्ति. हिंदुकल पल्लिक्य प्रत्तुल्ल उरी विग्रिहत्रमुनिल कोडधि नीमिच्च पुरोहितन देंद्रत्तिल आराधन तुड़नु. इन्न हिंदू दीवरवाधिकल आविच्च पिड़ुन्दत्त, कोडधि विथी एंदायायलुम् अविड़े पल्लि पुळिच्च्च तन्ने रामरिवेंडी ब्रहत्त्ताय उरुच्छेत्रम् पणिदेय थीरू एन्नाण। लोग मेंबाडुम् पल्लिक्यकत्त, रामेंडे विप्रमात्मगमाया प्रतिश पेडलिने पटी, वीडियो टेपगुळुम् मैट्टुम् उभियोगिच्च, आसूत्रतुवुम् व्याभगुमाया प्रचारनमणुमु. तेज दिसम्बर की रात मैंने देखा कि बापरी मस्जित में यखायक चांदी से भुटी। और उस तेज रोशनी में मैंने देखा कि चार-पांस साल का बेहत खूपसरत लड़का था है। जब बेहोशी तूटी तो मैंने देखा कि सदर दर्वाजे का ताला तूटकर जमीन पर पड़ा था। सियासन पर बुट रखा हुआ था। और लोग आर्थी उतार है। 22 डिसंबर उन्नी सु अनंचास की रात्री में भगवान श्री राम लाला आयोध्या में अपनी जन्म भूमी पर प्रगट हुए। भई प्रगट क्रिपाला दीन दयाला कोशल्या हित्त कारी आरो कंड़ा आ विब्रांदी के पलव्याख्यान अंगल मुंडाई। आयोधेल पल्लिक्यकत राम विग्रहंगल कुंडु वेच्चप रोहिदरिल और आल इंदम जीविचिरिपुंड़। महन्त राम सुभगदास्जी महराज सास्त्री अखिल भारतिय रामानन समपरदाय के प्रधान मंत्री। ये प्राइबेट महन्त भी हैं और उस ट्रस्ट के सरवाधिकारी हैं। आपने श्री रामजन भूमी के अंदर श्री रामजन जी का प्राकट उस्सव किया था। वहाँ कौन सा डेट है, कौन सा तारीक है, कौन सा सन है आप बताने का शक्त करें। आपने श्री रामजन जी का प्राकट उस्सव किया था। और वहाँ बाबरी मस्जिद में भगवान का अबदार हुआ था। आपके वारा। आपके उपर भी कोई अर्गनाइजर था। उस निक्ति में प्रधान नईयर सहाब थे। केके नईयर जो यहाँ के डीयम थे के रहुआ। और उनीस सो उन्चास से लगातार प्रितमा रखी गई है। तब से नहीं हटाई गई अभी तक। आपके ने रखी थी। महन्तरामसवागदास जी, सास्त्री जी जो आप सामने में हैं आपनी ही रखी थी। आज हमारे और भी सहजुई थे, केवल में नहीं था। तो मूर्ती रखने का काम आपको कैसे उसके बारे में आपने कैसे स्वचा। कि तो स्वपनी रूप हुआ और स्वपने को साकार किया, मूर्ती रख के। स्वपनी केवल इन ही को नहीं आया, अभरामदास के मन में भी आया, और महां धिक्विजे नात के मन में भी आया, महां थरामसुभगदास्ची के मन में भी आया, प्रधान पुजारी उस समय मूर्ती रखने वाले यहीं आप हैं महां थरामसुभगदाजी सास्त्रे, जो इस समय अजोध्या के सबसबब अपरत हुए। आम जनता तो यह नहीं जानती है कि मूर्तिया इन्हों नहीं रखवाई थी। ने, रिकार्ड में है, गॉर्मेंट ने आपके नाम से वारंट जारी किया था। वो वारंट का नकल मैं इस समय आपको मौजोध में दिखा सकता हूँ आपको। जेल से कैसे निकलाए हुए। जेल से कर वो जमानत पर रिहा हुए। मुकदमे चले और मुकदमे से आप फिर बड़ी होगे। नहीर साहब ने, निरने दिया कि जब तक इस केसब फैसला नहो तब तक इससे बड़ी कर दिये जाए। मेरा जो प्रारण भी काम था ठी भगवान राम उसमें अस्थापित हो इस सिध्धान्त लेकर जितना काम करना था मैं किया अभी बोलने पर मुझे गवर्मेट बंद भी कर सकती है इसलिए मैं बोलता हूं नहीं पढ़े पढ़े ले वृतनाए इमामम अदेखतन मगनम आसंभवम और कुनो सन्वन्चास की रात में जब मेरे फादर हाजी अब्दुलगफार साहब इशा की नमाज पढ़ने के लिए गई थे तो उस वक्त नमाज पढ़ा के घर जब वापस आए तो सुबा जुमे के दिन फजर की नमाज पढ़ाने इनको जाना था फिर तो उतनी में मौज़न रात में आया जो वहाँ मज़िद में रहता था सफाई करने वाला ज़रू देने वाला उसने बतलाया कि हमारे हाँ मज़िद के अंदर तो मुर्ती रख दिया है बेरागियों ने तो इन्हों ने काया कि अच्छा ठीक है हम चल रहें वहाँ ऐसा कैसे हो सकता है जब वहाँ आए तो डियम ने वादा किया कि आप इस जुमे की नमाज कहीं अलग पढ़ लीजे और उसके बाद में हम दो चार जुमे में इसका फैसला करके आपके हवाले कर देंगे फिर का इंतजार आज तक कर रहे हैं आपकी ओमर कितनी है ज़रा से बरस आपके हमारा कालबार सारा लकडी का सप्लाई करने का जो है मंदिरों से ही है मंदिर्ट में लकडी बेचते हैं हमारे यहां के डिप्टी कमिशनर साथ इनका नाम है नयाद इन्हों ने उसमें बुत रखा दिया रात को और जब सुबा की नमाज पढ़ने गए लोग तो नहीं जाने दिया गोर्डमेंट के जानते किसी को जो वहां सुबा नमाज पढ़ने आरे उसमें तैनात यहां मुकरर्र थे आजान देने वाला अलग्ट और नमाज पढ़ने वाला आज तक आप लोग अभी यही नहीं समझ सके अब क्या समझने आए हैं अब तो यह माम बहुत दूर पकड़ गया है ना आप तो साब अब जेर गवर है वहां अदालत में दुनिया खलफशार हो गया खुदा मालूम कितने लोग नजर आतश हो गए कितने लोग मोच के अब आज आते हैं उसके लिए जाज के लिए हम लोग उसी के सहारे हैं कि क्या फैसिला होता है अब तो हमरी बात जो पहुंचे कर आप पहुंच गई अब हमरी बात क्यों पहुंचावे वाला नहीं है उनना हमरी बात में कुनों ताकत है आज यतनी नफरत पैदा कर दी 1529.1992 चिंदु मधमाउलिक वाधिकलेयम् मुस्लीम समुधाय तेययम् उरिपोले प्रिनी पिक्यान्चन मेच्चुू उरिवचत अवर मुस्लीम वरिदकलके विवाहमोचिन नष्टपरी हायरं नलगेंड दिल्दनमिल्बिल्पासाकी मर्वचत अवर बाबरी मस्जित हिंदुकल के प्रार्थनिक्याई तुरन गुड़तु अदे सम्यम् मुस्लींगल के प्रवेश्रम निश्रीदिकी इमचीदु प्रदिशेत सुजगमाई मुस्लींगल बाबरी मस्जित एक्षिन कम्मेट्टी रुबी करीचु पच्छे अदे हिंदू तीवरवादते शक्त माकाने सहाय चुल्ळू तुरन राजित उन्डाय वर्गिय कलाबतिल एधांड रंडायरित्ती अन्यूरोलम पेरान कोल्य पिट्टत पूजारिया एलालदास विबातर सलमाई रामजन मभूमी सलत कोड़ नहीं में चपरोही जनाना मैं रामजन महूम काप परदान पुजारी हूँ और दर्थ साल से कार्जित मैं हूँ विवस्था मेरी हाथ में है और अभी तक मैं उस मंदर के विवस्था देखते चला रहा हूँ तो यह जो विश्व हिंदु परिशद ने मंदर बनाने का कारिया शुरू किया है इसके बारे में अब क्या सुश्चित एक राजनीतिक मुद्दा है विश्व हिंदु परिशद ने जो कारिकरम चलाया है मंदर तो बनाने के लिए कोई रोक नहीं था फिर हमारी हाँ ऐसा कोई विधान नहीं है कि हम भगवान को अलग हटागर के किसी जगा रखे जाएं क्योंकि भगवान जहां विराजमान हमारे होते हैं हम उसको मंदरी ही मानते हैं हमारे हिंदु परंपराई है चाहे हो किसी भी मकान में रख दिया जाएं तब भी हम उसको मंदरी ही कहते हैं क्योंकि भगवान जहां विराजमान हो मंदरी ही होता है फिर अलग से मंदरी बनाने का कोई अच्चित नहीं अगर अलग से भी बनाया जाता तो उस हिमारत में जिसमें भगवान बिराजमान है हम उसको तोड़ना भी नहीं चाहते हैं और जो लोग तोड़ना चाहते हैं वो इस मुद्धे को लेकर तोड़ना चाहते हैं कि पूरे हिंदुस्तान में एक तनाव की स्थिती पैदा हो और हिंदुमत जो है हमारे प्रक्ष में हो उनको ये चिंता नहीं है कि कितना अवराज जन संगार होगा कितने लोग मारे जाएंगे, कितने खटेंगे, कितनी बरबादियां होंगी या जो मुस्लिम बाहुल छेतर में हिंदु रहती हैं उनकी क्या प्रस्तिती होगी हमारे देश के सामने तमाव ऐसी समय से आए है कि 1949 से आज तक किसी मुस्लमान ने वहाँ कोई अवरोध नहीं पैदा कि लेकिन जब इनोंने यह नारा दिया कि बावर के शंतानों से खून का बदला लेना है तब पूरा देश जो है उद्धंगा ग्रस्त हो गया और कम से कम हजारों लोग इसमें मारे गए मौत के घाट उतार दी गए लेकिन तब भी इन लोगों ने जरा से यह महसूस ने किया कि यह तनाव जो देश में फैल रहा है हिंदु मुस्लिम की जो एकता आज हमारे देश में बनी हुई थी तमाम मुस्लिम शाषकों ने मंदरों को जो जागीरें दी आज जाल की घाड में मापी नमा मिला हनमान गड़ी के बहुत से भाग मुस्लिमानों की बनाई हुए है फकीरिराम जी का मंदर शाषकों त्वारा मंदरों में दी गई और अमीर आली और वावाराम चरण दास जो समझोते थे कि हम हिंदू और मुस्लमान दोनों एक मिल करके रहेंगे उसी जनम्भूम के पार्ट में दो भाग किया गया कि एक तरफ मुस्लमान निवाज पढ़ेंगे एक तरफ हिंदू पुजा करेंगे ये सारी बातें जो थी उस पर इन लोगों ने पानी फेर दिया हिंदू तरंगतिले अरी अड़त्तु तरिमरपिल भारती जनता पार्टी तांगलुडए लोकस अभेले सीट रांडिल दिन्दूं 85 आई वर्धिपिचु आयरती तोलायरती तोन्नूरिल आपरण देधाव एलके अध्वनी ओर्यू एर कंडिशन टोयोटा रधमाय संगल्पिच्च उर्यू परजारन मारिम्पिच्चु आयरती तोलायरती तोन्नूर ओक्टोबर मासं मुप्पधाम्धी इधी आयोध्हेल आपसानिप्पिकैन उद्धेच्च्चु कुण्ड पधिनाईरम किलोमीटर तांडायनुड रेधैयात्रा आयरकनकिन कर्स्टैविकरेईम् हिंदू वालनिर मायरेम कूड़ च्चेरकान उद्धेचे चुल्ड दायरुनू आयोध्हेल रामच्चेत्रम पणियां। इस देल कुछल कर्मा देगे हम मंदिर वाही बनाएं। गयता कैवल दाकी है काशी मत्रा बाकी है। बच्चा बच्चा राम का द्रम पुमी के काम का। देख रहे हैं। वह ये बाशन चल रहा है ना। तो वही सुन रहे हम लोग। तो वही गरिप के लिए क्या करते हैं ये लोग। अब हम लोग आईसे पुपायरी को रहते हैं। मुन्शुपायर्टे आती तोड दालती है। फिर क्या कर Bennett के बारिस में बच्चे लोग लेकर सोते हैं अब हम को क्या मालूम गाता था करते little अब पर्रिया रिफ नहीन मैं हें। क्या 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 चल रहा है क्या क्याम को मालूम देंरा मालम रहता तो पड़े ले इंसान हो आज मैं हपीले में करता हूँ आज को मैं सर्दार को और सम लोगों को इकलाएं बताता हूँ कि अयोग ज्या में जिस स्थान पर भगवान राम का ज़ित मगवा था वहाँ पर मंदिर के निर्मार को कोई शक्ती रोप नहीं सकता और मंदिर महीं पजेगा आज बाते काम ने यहां पताया तो मैंने एक अख़बार में मोती मोती ख़बर देखी यहां के कुछ वरिष्ट लाजिकों है मेरे नाम एक फुली अपील की है जिसमें कहा है यह अजवानी वान्ड और कम्यूनल गायस इस पतार की बाते करना के साम पताय धंगे होंगे मैं इसको दुर्भा के पूर्ण मानता हूँ मैं इतना जोड़ घरता हूँ कि यूँ तो शराव करने के लिए चाहाद होगी करसके लेकिन कम से कम इस प्यात्रा के कारा किसी पतार की घर्पन भी होगी यह मुगी विश्वास है और यह यात्रा रिस्पोंसिटिलिटी के साम उत्तवाइक के साम लेकिन इस्टेर के साम यह विक्रत शर्टुर अर्वाद हमको स्विक्यार नहीं तैयारी तो देखिए रहे हैं बहुत धुम्दाल से हो रही है उनके स्वागत के लिए हम लोग तैयारी कर रहा है सरकार के कहने से मंदिल और मस्जीद का निर्मान नहीं होता है यह धर्म की बात है और यह पबली का अपना अटूप विश्वास की बात है आपको कौन से पार्टी का है हम पार्टी वाड़ी तो फिर छोड़िया अभी धर्म की बात जहां तक बलता है तो हिंदु धर्म से हम कंसल्ट है पार्टी में नहीं है पार्टी तो ही है किसने किसी पार्टी से जरू कंसल्ट है हम ऐसे दिल से कंग्रेसाइब को चाथते हैं, लेकिन हम धर्म के जहां तक बात है तो हिंदु धर्म को तो ही है, देखिये दो, देखिये, देखे, अचिंडिया उ जो मंदिर है लोगों का कहना है कि यहाँ पर दंगा फसाद होने के संभाव ना है हो तो कुर इसका परभाण नहीं है क्योंकि मंदिर मेरा है और मेरा पुर्वज का है एक अभिकाल से और मंदिर वहां रहे गा है तरह तरह नहीं है कि अगल तुझ अघरॉगा तो हम सांति जाते अगर अगर रस्ते फोल चutar को तो चुड़ेंगे जाए कि आध में आज кадह कुरों हो जुक्त कि तो देट च्नव सब्स kraut बाद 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 बना और बजरंग दल तो विसेज करके राम जन भूमी के मुद्दे पर बनाय गया जैसे यूथ विंग है विसंदू परसद का बजरंग दल बाद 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 बिसंदू परसद बजरंग दल पूरा एक संग परिवार है ये बजरंग दल मतलब भी है कि इन्दो का यूबा सकती एक साथ एक नाम से संगठीत हो जैसे कि राम जी का बानर से न था है नृट है उक तति कान करते हैं हम भी लोग कर रहे हैं रुट रहर है अ कि वोग अरफ fact acalat और अब कम कि अन्थ कर से घृ थहए अवसे का अवसे एकन एलक्टिक की दुकान एलक्तिक की दुकान पीज़े यह दयान एक क्यों आए आप इसमें? हम लोग जो भी विस उन्दु परसद के ओपर गलत नजब देगा उसके लिए हम लोग उसका कोई भी कुछ भी कर सकते हूं उसके साथ जो भी हमारे हिंदु धरम के बिरोधी हो जो भी हमारे हिंदु धरम के बिरोधी हो जैसे कुछ मुस्लिम लोग है कुछ अपने ही हिंदु लोग है जो कि हम लोगों को बादा पोहुंचाते हैं हिंदु धरम के विशे से राम जी का जन कहां हुआ था इसके बारे में कोई प्रमान है? पोई जानकारी मुझे देना अपने आपको पिरो देने वाला ही व्यक्ति उसको उसके बारे में कुछ बता सकता है अपने पढ़ा होगा ना लो में अभी हमारा पस्टियर ही जाया है हमने अभी उतना कुछ पढ़ा नहीं है और लो में मेरे ख्याल से ऐसा कुछ मिलेगा लो में अपने जैसे धर्म गुरु अगरा बताते हो नहीं पताते हैं इसका जम कतने साल पहले हौप गुदन भरी उतनी कुछ फह यहांदे करके बता हम नहीं कर सकते हैं हम आपको पुता मैं आपको आराम चाहरा में कर रहे हाँ हाथ इन लगा ले ना क्या कर रहे हैं हमको दर्शन करना है उसको आरती दिखाना आ रहा है ना उधर से रामजनरा मुमी को आरती दिखाना है सेवा करना जो भी मोटर गाड़ी आती है वहां दर्शन कराते हैं रामजनरा मुमी को आरती दिखे आरती दिखे आरती दिखे मंदिर अगा उधर से पूरा मंदिर? पूरा मंदिर? हाँ हाँ ट्रक से उधर से ट्रक में मंदिर आ रहा है को? आएगा आएगा जो लिखा हुआ है व्यजिने जो आएगा पूरा करें आएगा जो भाड़ी पुलिस लदिकारियों को अड़वाणी जी की और से खान धन्न्यवाद आपने बहुत अच्छी यह सामने नहीं गाड़ी रहेगी, सामने गाड़ी में रहेगी, कोई गाड़ी हमने रहेगी, सामने नहीं नहीं आपने नहीं गाड़ी में रहेगी, सामने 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 नहीं गाड़ी म के लिए उनको अपील कर दिये वी-पी सिंग को कि वी-पी सिंग साब आब अब जाये और वी-पी सिंग साब को देखिए मनल यो लोग की क्या वशकता थी आज की तारीक में आप सबसे सलाम अश्रुआ करते पहले दूसरे मसले हार कर दे लेकिन नहीं उनको अपने कुर्सी ब असली यादों नहीं लगता हमें क्योंकि अगर असली यादों होता तो रत यातरा का स्वागत करता ये असली यादों नहीं है ये यादों मुझे लगते कुछ पिछणी जातिया तीसे कहीं से आया होगा मंडल कम्मेशन रिपोर्ट नडपा कायनुम पिन्नोक विभाग कारक जोली समरणम चीयानुळा सर्कारिन निकते समरण हिंदू विभागंगल इदुर्त वरिगी आयरुनू आवरड विद्ध्योशं बेजेपिकिम राम चेतरतनी मोड़ पिन्दुनी आयमारी पच्छे समुखित लित्रनाल अवगणिके पेट्रिन वर किडैल उर्य पुदिये बोधम मलर्यान तुड़ंगी इरनू मैं गुंतिन ग्रों की रहने वाली हूँ नाम मेरा भगवान देवी है सिलाई के काम कपड़ा के दुकान भी हैं दोनों के दुकंदारी में करते हूँ वही मजूरी खेतिवारी करते थे और खेतिवारी करते थे उने लोगों को जो मंदिरों बैट से हैं के पुजारी लोगों करते हैं उन लोगों के हम नोगरी करते थे और में नहीं करते थे और धार देदे तो ठेट लें वहार ले तोouve करें उल्ला पाख लुक्तरे पाख लो करते हुं कर दो पाँ जब से में मारे जह के ओढ़े कwegen और अगर ऊसके बाद में लोटी पाई कि नहीं दे bowl cafe नहीं गे यह यह सब्सक्राइद के तो कि हमारे अगर तर बुझर को चेत हैं तो कि थी हम्हाइलों चुन्रह कि झे। मगर अब क्या रहें कि अब आसके हैं अभी वही बात है यहां कास को होत रहा है हम कास करने वाले 45 साल की मेरी उमर है आज कितने साल हुई जिस बख़त अंग्रेज गया है तो अगर तोड़ना जिसको रहा है तो वही से हटा दिया होते नजाने कब बना है आज हम चार-चार शा बार जुद्ध्या जा चुके हैं और वहां पर मंदिर और महिजित बराबर बना है तो जब नारा बोलते हैं कि हिंदू मुस्लिम भाई-भाई आपस में सब भाई-भाई तो जब भाई-भाई हो आज 40 साल और पताने के 30 साल पहिलत बना तो आप उसमें क्यों मंदिर तोड़ दिया जाए तो दोनों बने रहा है जो से हम भाई एक जिगा बठते हैं तो हम दोनों भाई रहें मुस्लिम भाई उसमें नाज पढ़े हम उसमें क्यैक पढ़ें हमारी समय मिल्ज इस गार आता है और जोना है उस निए स्कारफ जनता परनुसकान होना को रइदास जमार जिसको कहते हैं कोοι इड़तो पच्छतिन ने आघुआनम चेपी कुंड जनेंगल रदही आतर के तरे प्रतिशी तिक्यान बिहार ले पत्ने ही लेके मार्च चेदू 43 साल के आजाजी के बाद में भी महंगाई आज आस्मान को छू रही है बेकारी आज करोडो नव युवकों की है भूक मरी और गरीदी आधे से अधिक लोग आज भी उस लक्षमन रेखा के नीचे है यहाँ पर निरक्षर्टा बीमारी चारो तरफ पहली हुई है मगर मालूम होता है पिछले कुछ महीनों से कि मानो इस देश में इन में से एक भी समस्या ऐसी है ही नहीं एक मात्र समस्या अगर कोई है तो वो है मंदिर और मस्जित की बिरतर अगु बीरा के नाम पर एक रत पर चड़कर एक पक्ष के नेता उनका चुनाओ चिन्न कमल को लेते हुए और भारतिय जन्ता पारिटी का थवज लहराते हुए देश बर में रठयातरा कमत करते हुए घूम रहे हैं तो ये किस लिए घूम रहे हैं बीजेपी के लिए वोट बटोरने के लिए अगला चुनाओ अगर आवे तो अठ्यासी का 188 किस तरह किया जाए इस बात पर सोचने के लिए मैं ये कहता हूँ कि उनके सारे ये रंगी इन सपना चूर चूर होकर रह जाएंगे क्योंकि इस देश में बहु संखे हिंदूों ने धर्म निरपेक्षता को अपनाया है अगर आज ये भारत एक धर्म निरपेक्ष देश के रूप में है इसका बहुत बड़ा अश्रे इस देश में बसने वाले पच्चासी प्रतिशत हिंदूों को बेशक जाता है लेकिन ना महात्मा गांदी ना जवाहरलाल नहरू ना फासी के तक पर लटकने वाले हमारे वो सैक्रो तमाम जो शहीद हुए उनमें से एक ने हिंदू राष्ट के लिए अपनी जान नहीं दी इस बात को भुड़ाया नहीं जा सकता है मगर ताज्यूप की बात है हट है मंदिर वहीं बनाएंगे वहीं बनाएंगे और मस्जिद तोड़ करके ही बनाएंगे इसमें राम की मर्यादा है आयोध्या राम का जनमस्थल है माना ये बात हिंदू का एक विश्वास उनके अस्मिता का सवाल है इस बात को मैं मानता हूं पर मैं ये कहता हूं कि मुझे कोई कहदे अडवानी जी या कोई और कि आयोध्या का वो कौन सा चप्पा जमीन है कि जो राम की याद से पवित्र नहीं ये मुझे को वो कह दे आयोध्या के कहीं भी जा करके आप मंदिर बना लीजिए हम में से हर किसी ने हजार बार इस बात को मन्जूर किया कि मंदिर आप बनाएं बेशा का योध्या में बनाएं बेशा कव्य बनाएं मगर ये हट न करें कि मस्जिद तूटने पर ही वो मंदिर बनेगा ये हट न करें हम में से कोई लाल जंडे मानने वाले हो या कोई और भी हो हम सब धर्मों की श्रद्धा करते हैं एक धर्म की अस्मिता और अंकार के नाम पर दूसरे धर्म की अस्मिता और आस्था आप तोड नहीं सकते इस बात को ध्यान में रखिए दोस्तों हिंदु धर्म में सहिशनुता है असहिशनुता भी है मानोता भी है और जात पात की विवस्था भी है और इसलिए वर्षों से संत और महंतों ने अनिक प्रकार के सुधार लाने के प्रहतन किये जात पात विवस्था के खिलाफ उन्होंने अपनी आवास बुलंग की आज भी वो कायम बढ़ा हुआ है आज एक नया प्रेतन चल रहा है कि इस देश के अंदर में जिनको प्रशासन से दूर रखकर कहा गया कि ये सिर्फ सेवा और चाकरी करने के सिर्फ इसी लायक है और किसी चीज़ के लायक नहीं है आज एक प्रेतन किया जा रहा है कि देश के कारोबार चलाने में उनको भी हाथ बटाने का मौका दिया जाए लेकिन वही ताकतें जो हिंदु धर्म के अंदर कठमुलापन कायम रखना चाहते हैं जंडा लहरा कर मस्जिदें गिराना चाहते हैं वही लोग इस देश के अंदर में वरनाशनम और जातपात के नाम पर भी जो है तो आज कसमे खा रहे हैं और उसके प्रेतन कर रहे हैं इनके चेहरों को देख लो इनको पहचान लो इनके मनोवृत्ति को समझ लेओ और इसलिए मैं कहूंगा कि यहाँ पर यह सारी लडाईयां एक तरह से जुट गई हैं कि मस्जिद कायम रहेगी मंदिर जरूर बनेगा इतना ही कहते हुए मैं अपनी बात को समाब करता मैं कहूंगा देश द्रोहियो साउधान जाग उटा है राम भगवान आपने कहना है देश द्रोहियो साउधान जाग उटा है राम भगवान मैं कहूंगा ये तो पहले जाकी है आपने कहना है काशी मतुरा बाकी है ये तो पहले जाकी है काशी मतुरा बाकी है कहनों ने तलवार दी थी भाई को आज मैं उनको ये तलवार दे रही हूँ उनके अभे के लिए उनके निर्भाय के लिए एक बहन ने तलवार देना अपने आप में इत्याज बनता है बोलो स्री लाल कृष्ण अडवानी जी की सोगंद राम की खाते हैं एलके अडवानी जिन्दाबाद राम भक्त जिन्दाबाद और जोर से बोलिए भगवान श्री राम की आप लोगों का बहुत बहुत धन्दाबाद नमस्कार लोग कहते हैं कि आप अडालत का फैसला क्यों नहीं मानते अडालत के इस बात का फैसला करेगी कि यहाँ पर राम का जन्म हुआ था के नहीं हुआ था आप से तो इतनी आशा है बीच में मत पड़ो रास्ते में मत आओ क्योंकि यह जो रथ है लोक रथ है जरता का रथ है जो सोमनाच से चला है और जितने मन में संकल पकिया हुआ है कि 30 अक्टोबर को वहाँ पर पहुँच करके कार सिवा करेंगे और मंदिर वहीं बनाएंगे उसको कोन रोकेगा कोन सी सरकार रोकने वाली है रंकतरंगे उरु पोली सुकारे नलकम आँचि पेर कोलपट्टू गुजरातिल वीच्च पी बीजेपी बेंदिल एट्टो पेर कोलपट्टू राजसानिल जैपूर जोधपूर आलवर नगोर निर्वडंगल व्यावगमाई अक्रमंगलोंडाई राजसानिल इदुवरे नालपती ओइनपत पर मिर्चिताई वारता एजनसी रिपोर्ट जेएनो बघर खाले करा लेना है इसा wprowad हमने अपने में को खाले करा दिना completed अब खाल बनेगे में सबस्क्Another हमारी माताजी मादव रवासंध्या की माताजी मेरी माताजी णानि मारोंग ऑई आज मैं भार्तिय जंता पार्टी में शामिल हो जाओंगा या कांगरसाई में जंता दलाज मैंने छोड़ दिया मैं विधायक हूँ, MLA हुँ, हरेना से, ताउती भी लाल के यहां से लेकिन आज मैं मुलाहिम सिंग यादब के खिलाफ हूँ मुलाहिम सिंग आज मुझा रच्ट नहीं कर सकता, उसकी पावर नहीं पंडर चरंजी लाल एंपी, करनाल से मेरे मा में है, सुच्मा सवराज, मेरी सगी बहन है आज मैं सरकार छोड़ रहा हूँ, इनके गुंडापन से अरे बाबर कौन था, गुस्पैटिया था, अकबर कौन था, गुस्पैटिया था, तो हमें बाबर को नहीं मानना, हमें राम को मानना है जो कितने सालों से हमारे देश के अंदर राम राजी था, दर्श्ट के बेटे थे, हम राम जनब भूमी को अपना मानता देते है बाम जी बताते हैं कि सुभा से पी के रखना है ने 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 गलाओ ये फिर दिमी कंदर तो दुई रखना है वो सोमरस है भाई साब बता रहें कि आपने सुभा से शराब पी रखी ये सोमरस है इसका बहान बड़े-बड़े देटानों किया दर्योद ने किया दर्योद ने किया धरद्राष्ट ने किया शरीकर्ष ने किया तो ये तो सोमरस है इसको बेने कबाद नाग बड़ता है हम तो कहित फैसला हुए वही ठीक है हम लोग अपने मजदिर बनाओ हम लोग अपने भाई भाई है आए ना भाई भाई है अब अब एतनी दूनों फरीकेन में एतना जुझ है इसमें फायदा कुछ नहीं होगा नुक्सान के लावा का फायद है लगाई हो ठनी तो पैसा लागी इधर से पाइसा है अब लोग चावराव दुकान गोले पुछ यह पैसा काम नहीं हो रहा है कि भा EPA चार किलो कर नमख विकार रहता हो का Jeंदе किलो कर ने रही मिल ल57D ॐ नहीं देडर्ग आणि नहीं मिला है आहा हमा लोगन का गल्ल मत्खार shiftsता है आए और ऑर कोयी चीजी सस्ती नहीं हुं हे सब गल्ल हमारा लोगन सस्ता है और जक्ति है सब महेंगाई है यह बाद है यह बाहर बाहर कर जो नहीं सब बाते देकार की लराई जगरा करने वह नहीं कि अब बना लिए अब बना लिए अब कोई जगरा सांध करें लिए लेकिन अब लराई वाली मतलब बात हो गई आप हिंदू है कि मसल्मा ने हम तो हिंदू तभी आप सोच्था कि यह मंदिर नहीं तोटनी चेए विल्कुल क्यों हमारे मंदिर बना होई कोई तोड़ा लागे तो हम कैसे बात तोट जये मंदिर अगर तुमको मस्जिद बनाना तो पान अоф लोग कौनसे जात deepest लोहार मतल लौह के काम कर्ना है मिझा लिए अपमें से कोई जड़ा ज़फ sentence नहीकि नrire इसमें रेहिमार कोई नहीं है can only Kno डेहमाण लोग तर वहहां जाते मंदितू कि मंदिर बन जाए को सीधा ममला उनका ही है आऊ कोच Random आप यहां कितने साल से हैं कड़ी पाइंकिश आप पुजारी हैं यहां इस वंदिट नाम है अपका महन भला दाश है यह जो अभी हो रहा है इसके बारे में क्या सोचते हैं परे तो बहुत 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 अरुद्धा था कोई अजुद्धान कोई बवाल ने था बहुत कोई परिपंद ने था उन्हें भगवार को नगरी सांट सुवाब था आप तो बवाले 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 बवाल चलता है इहां पर मंदिर बहुत सारे है ना पराणी जवाने के पांच हजार मंदिल रहें आप तो घर घर मंदिले हैं घर घर सब मंदिले हैं जो दुकर स्री बनाए यह उब भगवान को मंदिल बनवा लिए हैं और मस्जद भी है यहां कुराने है तो मुसलमान भी काफिर था खुनों अवाल बवाल नहीं होता था अजुद्धा के जिमिदार है मुसलमानों जो अच्छन मिया नाम को था परले अजुद्धा के जिमिदार था यह अमावा कोठी है यह सम मुसलमाने के था यह सम पुरा महजिदे रहे है यह मनी परवत है जो कम से कबरे कबर है वहां करीब कुत्वाली के पीछे नवगजी है नवगज के कबर है कुल बवाल ने था कुनु पड़ी पंच ने था यह तो के वल वही राम जनम भूम के तब से बवाल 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 शुरू हते बासो जब नईयार सहाब रहे तब से पहले कहां बवाल रहे भगवान जनम लिया था अभी माजीदे मालूम कि यह घर में लिया कि वहां पर लिया कि वहां पर लिया कि वहां पर लिया कि वहां पर लिया मगा भगवान अजवधा में जनम लिया अभी कैसे कहो कि हम यही माजीदे में जनम लिया आज तक जो पूरे हिंदुस्तान के अंदर में इस तरह से दंगे फैलाएगे ये मात्रीक संपरदाईता का दंगा खुर्शी और पैसे के लिए फैलाएगे ना कि ये राम जनम भूम के मैं तो ये कहना चाहता हूँ मैं राम जनम भूम मंदिर का पुजारी हूँ मैं बिल्कुल सत कह रहा हूँ आपसे कि आज तक बिश्य हिंदु परश्यत के लोगों ने वहां पर एक माला भी नहीं चड़ाया भागवान की पूजा अर्चना तक उन लोगों ने नहीं करवाया वहां पर बलकि उन्होंने ब् पैसा चाहिए पैसे पर खरीदे गए राम शिलाएं घुमाई गई उसके उन राम शिलाओं को उन्हों लोगों ने अपना कमरा अपना मकान बनाना सुरू किया और काफी जन्भावनाओं को उन्होंने दोहन करके और बड़ी-बड़ी विल्डिंगें त्यार कर ली करोड़ अरवो रुपे इन लोगों ने गठा किया लाग विभिन बैंकों में ने डाला और लाखो रुपे अनों ब्यक्तिगत अपने खाते में लोगों ने डाला तो लोगों की हत्याएं हो जाएं लोग नस्ट हो जाएं इससे इनको कोई मतलब नहीं इनको मतलब पैसा मिले कुर् करते हैं यह सभी उचिजाद के लोग हैं और सब के सब सुभधाब होगी है इनमें त्याग और तपश्या और जन्मानस का हित लेश मात्र नहीं है ये केवल धार्मी भानों को भार करके और स्वयम को सुक्सुल धामिय वो परणित की हुए हैं ये जनहित की बात करी नहीं सकते हैं लेकिन आज बड़े-बड़े मठ हैं करोणों और वों की शंपत्ति उसमें हैं और हम पैदल छोड़ करके एरमेल से चलते हैं फस्किलास की टिकेट पर चलते हैं ये कंडिशन के कमरे में रहते हैं तो जहां पर हम एक तरफ भावतिक बाद व्यवस्ता से अलग हो करके त्याग और तप्रस्या और जनहित की बात सूचते थे उस जगे हम उसको त्याग करके और भौतिक व्यादी व्यवस्ता में प्रून रूप से लिप्त हो चुके हैं तो हम भौतिक व्यादी व्यवस्ता का एक पोशक मानता हूं है, हम बहुत बड़े राम के भक्त है कि नबभे परसंट लोगंखों मरें, यह हमारे देश की जो ढवारो है है यह क्या इन धर्माचारियों के नहीं चाहिए अगर आप बड़े पूजी पती हैं आपके पास पैसा है आपके कहने में एक पूजी पती समधाय देश का है तो उन पूजी पतियों से पैसा लेकर के उन गरीबों में लगाई आप जैसे मदट रेसा कर रही है या और जिन धर् करें आप मैं इंकम डेक्स डेपार्टमेंट में डेप्टी कमिशनर हूँ पिछले साल मार्च दो को मैंने विश्व हिंदू परिशद के जो अकाउंट्स हैं उनके बारे में जानने के लिए इनको सम्मंस जारी किये थे अशोक सिंगल समेथ जो लोग इनका हिसाब देखते उनको पे दिये गए थे 24 घंटे के अंदर अंदर विश्व हिंदू परिशद का एक बहुत बड़ा डेमोंस्टेशन 28 लोधी एस्टेट पे परधान मंतरी के बार हुआ उसे दिन मेरा मदरास्ता बादला कर दिया गया और तब जो सरकार थी उन्होंने उस पूरी इंक्वा पैसा आया है कि नहीं आया है विश्व हिंदू परिशद ने Reserve Bank of India को अपलाई किया था कि हमें बहार से पैसा लाने दिया जाए क्वी कि बहार से उनकी बहुत सारी ब्रांच इनकर मंदिर के लिए पैसा भेजना चाहती है विजवर्बैंक और इंडिया ने इनको ये पर्मिशन नहीं दी क्योंकि ऐसे और्गनाइजेशन जो देश के अंदर या थो थोड़ फुड़ की कारवाई कर रहे हो या राजजितिक कारवें में लगे उनको ऐसी पर्मिशन नहीं दी जाती और विश्विंदू परिशद को नाम की एक संस्ता है अमेरिका में जिसके करीब 200 ब्रांचिस हैं सारे अमेरिका में और ऐसी ही ब्रांचिस कैनेडा और इंग्लेंड के अंदर हैं जिन की संख्या करीब एक लाग से उपर सदस्यों की बताई जाती है और इनसे पैसा इकठा किया गया ये हमारी नॉलिज में था ऐसा है कि इनकम टेक्स का रिटर्न किसी ट्रस को फाइल करना होता है तो उसको सारे अकाउंट्स की तफसील देनी होती है ये कानून है तीस अक्तूबर 1908 को अशोक सिंगल ने एक रिटर्न फाइल की जिसके अंदर उन्होंने उसके उपर तो लिग दिये कि हमको इतना पैसा आया और इतना पैसा हमारा गया है और मैं उसके साथ सारी एक एक चीज़ का बयान दे रहा हूं कि कहां से पैसा है कहां से नहीं है वो सारी बयान जो था रिटर्न से गायब था तो हमने ये सबसे पहले था कि उसको हो सकता है कि शायद हम से खोया हो हमारे डिपार्टम नहीं दी गए हैं और इनके कई ऐसे नेताओं के खिलाफ हमारे पास जो हमारे इंफॉर्मेट से हमारे पास इंफॉर्मेशन ला रहे थे इनका जगड़ा भी हुआ विश्विंदू परिशद की नेताओं का आपस के अंदर की एक करोड सियास्ट लाक रुपए जो शिला न्य सब्सक्राब था तो उन्होंने सरकार के ओपर निश्विंदू पर दबाव डाला मार्च 8 को कि इसको या तो किया जा नहीं तो हम सरकार से अपना समर्थन वापिस ले लेंगे जब ये बार बार ये बोलते हैं विश्विंदू परशयद के नेताओं कि हम कुछ नहीं चुपा रहे हैं हम से जब चुपा नहीं रहे हैं तो आप कानून के आगए अपने गवाईये देने के लिए आप क्यो भाग रहे हैं पिछले 13 मेने से आप छुपते क्यों फिर रहे मैं बाहर से जब पढ़के आया था वापिस तो इसी ख्याला से आया था कि शायद देश के लिए कुछ करूँगा लेकिन इस देश में होना है मैंने अमेरिका से मैं सब छोड़के अपना काम छोड़के मैं इंदोस्तान चलाया था यहां पर अगर एक कानून इंप्लिमेंट करने वाले आफिसर को अगर आप उसके साथ ऐसा करेंगे तो इस देश में कोई कानून नहीं रहेगा यह हम बता सकते हैं घर हमारे साथ जो हुआ है हम आपको बता देए इस देश के अंदर यह एक एक फाउंडेशन डल गई है हमारे साथ जो हुआ है कि इस देश के अंदर कभी कानून नहीं रहा क्योंकि अगर जो कानून वाले के सात यह किया तो इसका यह नतीज़ है कि देश के अंदर कानून हमेशा के के ही किलि resist Он किय大家都 मैरे को मेरे में तो कोई उमीद नहीं mossy को कई होगा भविश्य मैं चाहता हूँ भविश्य हो लेकिन मैं इसमारे मेरे मेरे को तो नहीं रखता है कि अब कुछ भविश्य राय इस देश के लिए जब आपने ये सब करवाईयां शुरू की तो उसके बाद किसे ने आपके उपर दबाव डाला या धंकिया वगरा दी हाँ मेरे को दो बार दो लोगों ने धंकियां दी मैं उनके नाम नहीं देना चाहता हूँ दो धंकियां दी और उन्होंने का कि अगर आगे जबान खुली तो हम आपको आपको जान मार देंगे आपको जान से ये बात मेरी नहीं है ये बहुत सारे जितने भी मेरा ये आस तक अनुबाव है कि इस देश में जब भी कोई सिविल सर्वेंट ने ब्रष्टाचार के खिलाब आवाज उड़ा ये पिछले दस साल में वो उस आदमी ने भुगता है तो इससरे भी बीएश पी का सवाल नही इससरे राज करेगा हिंदू हिटका काम करेगा हिए इससरे राज करेगा ते वहों करेगा हिंदू हिस्वार करेगा हिए इस्वार करेगा हिए ठाट आप प्र आप इससरे वह था करेगा है। लुट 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 कि अजया थे जजया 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 थे जजय अक्तूबर को हिंदू पहुशेगा, सर्जू में एक बुंद जल नहीं रहेगा, वो खून की धारा से नदी बहेगी, और शाड़ा अजुद्या रक्त रंजित हो जाएगा, हल्दी घाटी अजुद्या बनेगी, यह इंपाल का मैदान अजुद्या बनेगा, जल्यन बाद का पर सुद्या बनेगी, राम जन्म भुमी की जैए, कासी विश्वनातिकी मारिंगे, मंजिर वही मनााएंगे, मारिंगे मर्जाएंगे, मंजिर वही पनाएंगे vaccine करस्य वेकल्नत दिनम् ओक्टोबर मासम मुप्पधाम दीदिया इए परिक्रम केतिया साधरन कारेईं पल्ली पोलिक्यानी रंगी तिरिच्या कर्से विकरेईं तिरिचारियान आवात्त दिनाल तद्देश भरन गूडं अविडे उर करफ्वी उपरख्याबिचू हमारी मौत होगी अजल सर पर खड़ी हरत मुझे मालूम होती है मेरी हरसांच मुझको आखरी मालूम होती है मौत है कल क्या होगा अब यह मैं बोल रहा हूं अभी सांस निकल जाए खतम लिगी ने जैपूर को जला दिया फूंक दिया बरबात कर दिया वहारत हमारा जला इसी घबराता है मिलते दूसरे के दूसरे मिलते हुए घबराता है ऐसी भावना खराब कर दीगे इंडुस्तान की भारत वर्ज की कि इसका जवाबी नहीं मिलता है जाब पैकर्मा करने तो हम तमाम मुसल्मान जाते थे शो किया कुश्यारी दोस्ती में भाई से मेरे तालुका अधर्मा करने खेलो पाली पिला पेजर आप अभिया जाए तो हम आप एक थालीम बैट गर खाए लेकिन जहां मामला या बाबरी मजद को जलम मुम का तना क्या अब उदर खड़ी को में इधर खड़ा हो गया ना बहन रही ना भभाई रहा जो हिंदू है उनकी क्या इसमे कि अग्र वाने में गाते हम परस्ते हैं वो खाते हम गहते हैं मतलब दोनों पार्टियों में यहां बाहर के असामाजीकतत नहीं आएंगे तब तक यहां जगड़ा होने कोई सवाल नहीं ना आज इस टाइम में असा मज़िक तता जाएंगे इस टाइम तो जगवा होना होना है आप जल्टा को सुझित किया जाता है कि सहर में कर्फ्यू पूरी तरह से लागू कर दिया गया है कोई भी ब्यक्ति कर्फ्यू का उलंगन करता हुआ पाया गया तो उसके खिलाब सबसे सब्सक्त कारवाई की जाएगी और पल우्त प्रयोग किया जाएगा आन जलता कर पुजित किया जाता है कि जय मैं सर्थी पुली दर्फों रगु कर लिया लेका है राषन सभार्य। जायसिरीराप जायसिलीराप जायसिराप जायसिराप रा карт था मुझा ए्भाव रजज नुक्ष एकस भूनन कोले र Cliffanız भूनन कोले रिजिस नुका कुनन कोले र Hackèle उक्टोबर मासं मुप्पतां देदी आयोधेले तेवर सरयो पालम कडणन अविड़े प्रवेशिकी मुनुप अरश्चुची यह पट्टू हिंदु तुत्वनिवेंडी तांगले तुनक्या नाण कर्सेवेकर पोलीस नोड़ आखुनम चेतत मर्दिर उहीं बनाएंगे मर्दिर महराज क्योंकि तो उसकुछी अव्य जियांगे जड़ो ऻकर अट्व बनाएँगे लटी गॉली खाएंगे मुंद्र भही बिलाएंगे लटी खाएंगे एक चासु बासर साल पहला एक लुटेरे ने आकर अगर हमारे मंदर को दोस्त किया है तो जे हमारे माधि पर क्लंक है अगर जे बावरी मच्छर रहेगी तो हिंदुम पर जे क्लंक हमें अपनी गुलामी याद जलाता रहेगा हम इसको उठा करेंगे जे गुलामी का चिन है से हम खतम करेंगे चाहे खूं से करें चाहे गोलियां से करेंगे और मस्धिद भी तोड़ेंगे भगवान का रूप हमारे अंदर हो अगर वो इसको कलंक को अपने माते पर लगा करके रखना चाते हैं य अपने हाथों में रिवालवार पकड़ेंगे हम करमेंट सर्वेंट के अध्या पके लेकर छोड़ देंगे कलम और पकलेंगे रिवालवार हाँ बिलकुल सही किया है उन्होंने बिलकुल सही किया है जो इस देश के साथ गटारी करेगा उसका यही अंजाम होगा और इस बात है वो मुलाइम सिंग हो चाहे वीपी सिंग हो उसका अंजाम यहीं होगा लेकिन हम यहां खर्म नगरी में आए हैं मंदिर का निर्मान करने आए लड़ने नहीं आए बिल्कुल सही किया है उसने कोई गलत नहीं किया और दिकार है कि जो 70 करोड हिंदू को एक तरफ रख करके 10 करोड मुसल्मानों की तलवे चाड़ता फिर रहा है दिकार है ऐसे हिंदू होने पर अच्छा आप कौन से जात के हैं हम हिंदू है खत्री हां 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 है इनको पूरा कर लेने दो हमारा जगडा इंट्रिव पूरा कर लेने दो हां आप कहां से आएं हैं डिश्टिकी ốngट्रिश और क्या करते हैं हम पंदा है गानाजी कि, आप क्या करने आए obey есс Kendis mei प्रिक्रम्ह देने हैं कर शेवा के लिए हैं कि ने हैं तो आपको मालम था कि यहां पे कार सेवा भी लोग कर रहे हैं राम जन्मु यह मालम है मरा हमको जब कर फू खुल गया जब हमको कव कल भी हम नह सुना कि परक्रमा लगागी तो फिर हम आए तो आप को यह मंदिर और मस्जित के जगड़े से को कोई लेना देना नहीं आपको फरक नहीं पड़ता कि मस्जिद भी रहें और मंदिर भी रहें कोई नहीं हम तो जा कि मंदर में ठ्थे रहेंगे एक मंदर में यहां यहां एक मंदर है सागिर्या पत्टी में भाँ ठ्थे रहेंगे अच्छा तो आप यह नहीं कह रहें कि मंद अब दोगार को जो नहीं हो पादी है है पून कोल है पून नहीं वा पादी है फिर जो आगाइव लाएंवो देवा हूँ है जला है जला है Ĝला है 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 सबस्तों है जला है तनी तरी देशने ही थागाइव फिर जानी है भारण यंद्रतिले पाला उन्नदिरुम् सवर्न हिंदुक्ट आईडुनु। हिंदुत्वो वाध तूडुल्ला आवरण आनिभावं रहसिमायरुनेल्ला। विश्यो हिंदु परिष्टिंडे वाईस प्रसिडंड से दीचित मुन पोलीस डिरेक्टर जनल्ला आईडुनु। अधेहं इपोल्ड पोलीस ले माईको ब्योगिच्च करसेवगरे अभिसंपोधन चेयुकियाण। प्रसंगम अवसानी चिन्दमिशंगल कगम अधु पोलीस लिम चलेन मोंडाकी। बैरिक्केटुकोल तकरत्त करसेवगर पल्डी अंगणतेलिपर वेचिच्चु। प्रसंग में प्रसंगें! ःश्मिशन फ़ाई्ट। प्रसंगत उबटीच्च करसेवगरे अंगारे अभिसंगपना पल्डी में उपार्शंग्स करसेवगरे आशभी कर दो है चाहिए लुट कर दो पार खुट अokayको तोड़ दिया तोड़ करके हमने चाहा जो कुछ हो जाए लाठिया उक्सेते भी रहे और हम तोड़ते भी रहे उपर चार लोग मरे हैं जाजा मरे हम ऐसे दोनों साइट से लोग तोड और लोग मरे भी हैं तो आपको यह बुरा नहीं लगता है कि आपने जो करवाई की है उसे लोगनों की जाने गईं है अगर ये वर नहीं अपर हने पूरा नहीं है तो लगता है साथ बोता Тो खेंव हमारे भाई हैं लेकिन फिर भी उसके बाद जे हमारी पहार हमारी मद शवर संक के इजादति तो तक करना चाहिए जिसके बीड़ा हम पूर लोग हम को फूड़ किया है जैनाग के लिए हम के बाव दुख है यह फॉत है घाहल वरत painterilipp01 के लिए हम को बड़ा दूख है कर दोर रानाव कर दो चॐर अजबो लाद गजबरा जोरे mission, कर दो कर दो कर दोो खजबरा जो जो गो धजबरा जो बजबार मुझा है है और जुद्या ही नहीं परके बूरी भारत की जन्मानस को इसको अभिरूद करना चाहिए कि किसी की धार्मिक भावना पर ठीज नहीं पहुंचाना चाहिए हम किसी के दिल को तोड़े नहीं है हमारा धर्म ये लाउन नहीं करता है इसे को कभी अनमती नहीं देता है राम का हमारा ये जो आदर्श है राजिनित का वो यही है कि जनता सुखी रहे और जिस तरह से मुख में हम भोजन डालते हैं पेट को मिलता सभी अंगों को मिलता उसी तरह से सारी जंता हमारी है कोई उसमें छोटा बड़ा कोई उसमें ऐसा नहीं है लेकिन उन आदर्शों किसी थी हत्या की गई मगर आज जो लहर चल रही है हमारे देश में इस लहर में जो लोग ग्रणा की भाषा बोलते हैं उनके पीछे ज्यादा लोग चलते हैं और जो लोग प्यार की भाषा बोलते हैं जैसे आप बोले हैं उनके पीछे कम लोग हैं ऐसा नहीं है यह तो जैसे एक बार आती है भाठे की तरह से जब तुभान आता तो उसे तमाम पेंड गिर जाते हैं तमाम मकान ढहा जाते हैं, सरक्नष्ट हो जाते हैं, तमाम परिभान से वेर सेवाय ठप हो जाती हैं, एक दोहा लिखा है, आरनिकान में, कि हरित भूमित्र संकुल, समुझ परही नहीं पंथ, जी में पाखंड बाद ते लुप्त भई सत्ग्रंथ, जब घोर बरशात होती है, जितनी घास उख जाती है, जो सही रास्ते वो दिखाई नहीं बढ़ते हैं, उसी तरह जिस तरह से पाखंडियों के बाद से सही बात जो है छिप जाती है, जैसे कोई आदमी खा लिया कोई नसा, नसा जब तक उसके सरीर में रहेगा, तब तक कोई भी क्रियाव कर सकता है, पागल भी हो सकता है, अटेक भी कर सकता है, सुहम की आत्महत्या कर सकता है, यह समुनमाद होते हैं, विचार, चिंतन, यह समनस्ट हो जाते हैं, लेकिन यह बरशात तरित्व थोड़ी ही देर तक होती है, बाद में लोगों की समझने की, सोचने की यह च्छमता होती है, तो जो लोग जान जाएंगे, कि हाँ ये बात गलत कही गई, हम लोग को गुम्राह किया गया, तो अपने ही लोग उसका वहस्कार कर देंगे. मैं बहुत दुख मैसुश करता हूँ, तब भी मैं अपने को उतना ही सहिम, उतना ही धहर में वापना बना रखा हूँ. मैं तुखान है, लिकिन उस तुखान से हम उसे बिचलित नहीं होना चाहिए, ये भाठे की तरह से आया और गया. मंदिर के अंदर हमें जाने ही नहीं दिया जाता है, तो मंदिर से हमें क्या लाव है? मंदिर की मूर्तिया अगर पिस जाएं, पिस दी जाएं, तो वो तो दुबारा हम कई परकार के मसाले से बना सकते हैं, लेकिन हमारी अगर जनता कड़िया है, तो हम किसी परकार के मसाला उसमें नहीं लग सकता है. और अगर देखिया हमारी इस बस्ती में बहुत से लोगों की जलम भूम हुई है, उनको यहां से निकाला जा रहा है, अभी यहां ही गाहों से करीपरीब डेड़ से बस्ती है, उनको निकाला जा रहा है, और यह कही क्योल राम है, उनकी भूम के लिए लोग कितना परेसान ह और संख्या भी उसके पीछे दोड़ रही देखिए मैं क्यों दोड़ूँ साधू देखो जग बवराना साच कहो तो मारन धावे जूठे जग पतियाना साधू देखो जग बवराना हिंदु कहत है राम हमारा मुसल्मान रह्माना आपस में दो लड़े मरत हैं मर्म कोई नहीं जाना माला पहिरे टोपी पहिरे छाप तिलक अनुमाना बहु तक देखे पीर आलिया पढ़े किताब कुराना करे मुरीद कबर बतलावे उनहु खुदान जाना या विधि हसत चलत है हमको आप कहा वैस्याना कह कबीरा सुनो भाई साधो इन में कौन दिवाना साधो देखो जग बवराना साधो देखो जग बवराना